नमस्ते, सलाम, सत श्री अकाल। मैं आज बच्चों को और बड़ों को एक किताब दिखाने जा रही हूँ, जिसका नाम है मितवा। इसको छापा है Eklavya ने। ये संस्था Bhopal में है और बरसों से बच्चों के लिए बहुत अच्छा काम कर रही है। इसके चित्र बनाए हैं Shivangi ने और किताब लिखी है कमला भसीन ने, जो कि मैं हूँ। Punjab के सिख परिवार की बेटी मितवा। तो मैं अब कहानी पढ़ूँगी और आप इस किताब को देखें और इसके खूबसूरत ब्लैक एंड वाइट चित्रों को ध्यान से देखें। मितवा और अपनी कहानी मितवा खुद सुना रही है। कहती है कि मैं Punjab के एक सिख परिवार की बेटी हूँ। मेरी उम्र 20 साल है। हम एक गांव में रहते हैं। यहाँ ज़्यादातर परिवार खेती करते हैं। कुछ किसान बहुत अमीर हैं, उनके बड़े बड़े खेत हैं, कई tractor हैं, फसल काटने की बड़ी बड़ी मशीनें भी हैं। मेरे पिताजी किसान हैं, मेरी माँ भी किसान है। हल चलाने के अलावा माँ खेत पर सब काम करती हैं, जैसे बीज बोना, पानी देना, कटाई करना। सबसे बड़ा काम जो माँ करती हैं वो है फसलों से दोस्ती करना और प्यार करना। मेरा नाम है मितवा, यानी प्यारी दोस्त। माँ ने मुझे ये नाम दिया था। जब मैं पैदा हुई तो माँ को लगा उनकी सहेली आ गई है, मन की मीत आ गई है। मैं माँ की मितवा, माँ मेरी मितवा। मेरे दो वीर जी हैं, बड़े भाई दलजीत और मनजीत। आज मैं सोचती हूँ कि मेरी किस्मत अच्छी थी जो मुझसे पहले दो भाई हैं। अगर दो बहनें होती तो मैं पैदा ही नहीं होती। हमारे गांव में कई बेटियों को पैदा होने से पहले ही मार देते हैं, इसीलिए यहाँ लड़कियाँ कम हैं। मुझे समझ में नहीं आता कि लोग लड़कियों से क्यों नफरत करते हैं, उन्हें लड़कों से कम क्यों समझते हैं।
मेरे पिताजी मुझे प्यार तो करते थे, मगर उन्हें अपना प्यार दिखाना नहीं आता था। वो अधिकार ज़्यादा दिखाते थे, प्यार कम। शायद पिताजी दोनों भाइयों को ज़्यादा प्यार करते थे। वे उन्हें अपने साथ रखते थे, बाहर ले जाते थे, ज़्यादा आज़ादी देते थे। वैसे पिताजी उनको डांटते भी खूब थे। पिताजी से हम सबको डर लगता था। उनका धौंस जमाना किसी को अच्छा नहीं लगता था। सबसे ज़्यादा धौंस वो माँ पर जमाते थे। वो माँ को साथी नहीं, दासी समझते थे। माँ पिताजी को कुछ नहीं कहती थी। मुझसे बात करके अपना मन हल्का कर लेती थी। मैंने पास के गांव के सरकारी स्कूल से बारहवीं क्लास पास की। मुझे स्कूल तो भेजा गया, मगर उसके अलावा बाहर जाने की, बाहर खेलने की आज़ादी नहीं दी गई। पिताजी कहते थे, शरीफ लड़कियां बाहर नहीं जाती। <laughs> मैं मनी मन कहती, हाँ हाँ, सिर्फ बदमाश लड़के बाहर घूमते हैं और उनकी वजह से लड़कियों को घर में बंद रहना पड़ता है। साइकिल चलाना भी मैंने चोरी चोरी मंजीत वीर जी से सीखा। मेरे ये भाई बहुत ही कोमल दिल के हैं, नम्र हैं, मुझे अपने से कम नहीं समझते। दो साल पहले पिताजी ने एक tractor खरीदा था। दोनों वीर जी जल्दी ही tractor चलाना सीख गए। उन्हें tractor चलाते देख पिताजी बहुत खुश होते। मेरा भी बहुत मन था tractor सीखने का। मैं अट्ठारह साल की थी, स्वस्थ थी, मगर पिताजी ने कह दिया, लड़कियां tractor नहीं चलाती। ये सुनकर मेरा मन बहुत दुखा, मगर पिताजी की बात ठीक हो या गलत माननी ही पड़ती थी। मगर अब पिताजी बहुत बदल गए हैं। मैं बताती हूँ यह बदलाव क्यों और कैसे आया। सात आठ महीने पहले एक दिन अचानक पिताजी को दिल का दौरा पड़ा। दोनों वीर जी किसी काम से उस दिन शहर गए हुए थे। घर पर सिर्फ माँ, दो खेत मजदूर और मैं थे। हमारे गांव में कोई अच्छा डॉक्टर नहीं है। बड़ा सरकारी अस्पताल पाँच किलोमीटर दूर है। पिताजी की हालत तेज़ी से बिगड़ रही थी। उनका तुरंत अस्पताल पहुंचना बहुत ज़रूरी था। बेहद डरी हुई और निराश आवाज़ में पिताजी बुदबुदाए, इस वक्त मेरे बेटे यहाँ होते तो शायद मेरी जान बच जाती। बोलते बोलते वे बेहोश हो गए। हालात को संभालते हुए मैंने माँ और दोनों मजदूरों से कहा, जल्दी से पिताजी की मंजी को tractor ट्रॉली में रखते हैं, उन्हें अस्पताल ले जाना है। वे तीनों हैरान थे, मगर उन्होंने वही किया जो मैंने कहा। बिना देर किए हम अस्पताल पहुँच गए। खुशकिस्मती से दिल के डॉक्टर वहाँ मौजूद थे। पिताजी का इलाज तुरंत शुरू हो गया। डर से हमारी जान निकल रही थी, पर जल्दी ही उनकी हालत संभल गई और हम सबकी सांस में सांस आई। पिताजी को होश आने पर माँ और मैं उनके कमरे में गए। पिताजी ने आँखें खोली, हमें देखा और धीमी आवाज़ में माँ से पूछा, मैं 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 अस्पताल कैसे पहुँचा? कौन लाया मुझे यहाँ? माँ ने उनके हाथ पर हाथ रखकर मुस्कुरा कर कहा, Mitwa, आपकी बेटी, वो tractor चलाकर आपको यहाँ लाई। Mitwa लाई? वो कैसे लाई? उसे तो tractor चलाना नहीं आता। बहुत हैरान थे पिताजी। माँ ने कहा, Mitwa ने चोरी से tractor चलाना सीखा, मनजीत ने सिखाया। वाहेगुरु का शुक्र है कि Mitwa ने आपका हुक्म नहीं माना और इसीलिए आपकी जान बच गई। तो बताओ, कैसी लगी कहानी? मुझे लगता है दुख की भी कहानी है और खुशी की भी कहानी है। दुख इस बात का कि Punjab जैसे उन्नत राज्य में लाखों बेटियों को पैदा ही नहीं होने दिया जाता। और इसी तरह और भी बहुत से राज्य हैं जहाँ बेटियों को पैदा होने से पहले मार दिया जाता है या पैदा होने के बाद ठीक से परवरिश नहीं की जाती।
आई मीन संविधान बने सत्तर साल से ज़्यादा हो गए। संविधान ने कहा है इस देश में सब बराबर है, मगर नहीं, हम भारत के लोग नहीं मानते कि सब बराबर हैं। तरह तरह की ऊंच नीच हम लोग खुद चला रहे हैं। इस कहानी में जो एक उम्मीद बताने वाली चीज़ है वो ये है कि अगर घर में एक या दो लोग भी हों जो लड़कियों का साथ दें तो लड़कियाँ कुछ भी कर सकती हैं। इसमें एक भाई मंजीत और माँ बेटी के साथ थे, मगर मंजीत ज़्यादा साथ थे। तो हमें भी देखना है कि हम कैसे होनहार लड़कियों को मौका देकर आगे ले जा सकते हैं और ऐसे परिवार बना सकते हैं जहाँ समानता है, जहाँ संविधान को माना जाता है। तो तुम लोग भी देखना अपने आसपास क्या होता है और सोचना कि हमें कौन सा रास्ता अपनाना चाहिए। सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल।